हेलो, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 6 अगस्त 2020 के मोस्ट एक्सपेक्टेड करेंट अफेयर्स। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, निम्न में से किस मंत्रालय ने हाल ही में रक्षा उत्पादन और निर्यात संवर्धन नीति 2020 का मसौदा तैयार किया है? तो हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने रक्षा उत्पादन और निर्यात संवर्धन नीति 2020 का मसौदा तैयार किया है। अगर बात की जाए रक्षा मंत्रालय की तो इसमें कुल चार विभाग आते हैं, जिनमें रक्षा विभाग, रक्षा अनुसंधान और विकास विभाग, रक्षा उत्पादन विभाग तथा पूर्व सैनिक कल्याण विभाग शामिल हैं। अगर बात की जाए रक्षा मंत्री की तो वर्तमान में रक्षा मंत्री हैं आपके राजनाथ सिंह। चलिए देखते हैं हमारा आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, भारत के किस राज्य के उत्तरकाशी वन प्रभाग क्षेत्र में जल्द ही हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र स्थापित करने की घोषणा की गई? तो हाल ही में उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले के भैरव घाटी में हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र स्थापित करने की घोषणा की गई है। इस संरक्षण केंद्र की स्थापना में कुल 5.5 करोड़ रुपए की लागत आएगी। अगर बात की जाए उत्तराखंड की तो उत्तराखंड की राजधानी है आपकी देहरादून तथा मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, जबकि राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य। हिम तेंदुआ जो है वो रज्जु की संघ का है तथा इसे अंसिया अंसिया वैज्ञानिक नाम से जाना जाता है। वर्तमान में भारत में कुल 586 हिम तेंदुआ देखे जाने की बात की गई है। हिम तेंदुआ को घोस्ट ऑफ माउंटेन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Ghost of mountain. चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है, अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप ने हाल ही में किस वीजा के नियम में बदलाव किए हैं? तो हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने एच वन बी वीजा में बदलाव किए हैं। अगर बात की जाए एच वन बी वीजा की तो यह एक गैर अप्रवासी वीजा है जिसके तहत कोई भी बाहरी कर्मचारी छः साल तक अमेरिका में काम कर सकता है। इसको एमिग्रेशन एंड नेशनलिटी एक्ट एक सौ एक ए पंद्रह एच के तहत मान्यता प्रदान की गई है। चलिए देखते हैं हमारा आज का चौथा प्रश्न क्या है। चौथा प्रश्न है, भारत को अगरबत्ती उत्पादन में आत्मनिर्भर बनाने के लिए किसके द्वारा प्रस्तावित एक अद्वितीय रोजगार सृजन कार्यक्रम को मंजूरी दी गई है? तो हाल ही में खादी और ग्रामोद्योग आयोग के द्वारा अगरबत्ती उत्पादन में भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए एक अद्वितीय रोजगार सृजन कार्यक्रम को मंजूरी प्रदान की गई है। अगर बात की जाए खादी और ग्राम ग्रामोद्योग आयोग की तो इसकी स्थापना हुई थी 1956 में। बात की जाए अगरबत्ती की तो सबसे ज़्यादा अगरबत्ती का उत्पादन भारत के कर्नाटक में किया जाता है। कर्नाटक में अगरबत्ती की कुल 1000 इकाइयां काम कर रही हैं।
चलिए देखते हैं हमारा आज का पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य ने पंचायती चुनाव में महिलाओं को 50% आरक्षण देने की घोषणा की है? तो हाल ही में हरियाणा राज्य ने महिलाओं को पंचायती राज्य में 50% आरक्षण देने की बात की है। अगर बात की जाए हरियाणा राज्य की तो हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़। वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, जबकि राज्यपाल हैं आपके सत्यदेव नारायण आर्य। हरियाणा भारत का दूसरा राज्य है जहां पर प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है तथा अगर बात की जाए सर्वाधिक ग्रामीण करोड़पतियों की तो वो हरियाणा में ही पाए जाते हैं। सबसे सॉरी पंचायती चुनाव में 50% आरक्षण देने की अगर बात की जाए तो अभी तक कुल 20 राज्यों में महिलाओं को 50% आरक्षण दिया जा चुका है। सबसे पहले पंचायती राज जो व्यवस्था है वो लागू की गई थी राजस्थान के नागौर जिले के बगदारी गांव में। किस गांव में? बगदारी गांव में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत अब तक छह वर्षों में कितने करोड़ से अधिक bank खाते खुल चुके हैं? तो जनधन योजना के तहत अब तक छह वर्षों में कुल 40 करोड़ से भी अधिक bank खाते खुल चुके हैं। जनधन योजना की शुरुआत हुई थी आपकी उन 2014 में। 15 अगस्त 2014 को इसकी घोषणा हुई थी, जबकि 28 अगस्त 2014 को पीएम नरेंद्र मोदी ने इसकी शुरुआत की थी। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला सातवां प्रश्न क्या है। सातवां प्रश्न है, drug controller general of India ने किसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का ट्रायल भारत में करने की मंजूरी दे दी है? तो हाल ही में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को drug controller general of India ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की का ट्रायल भारत में करने की मंजूरी दे दी है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, विश्व संस्कृत दिवस निम्न में से किस दिन मनाया गया? तो हाल ही में 3 अगस्त को विश्व संस्कृत दिवस मनाया गया। विश्व संस्कृत दिवस श्रावण मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है और इसी दिन रक्षाबंधन भी मनाया जाता है। सबसे पहले विश्व संस्कृत दिवस मनाया गया था आपका उन्नीस सौ उनहत्तर में। अगर बात की जाए संस्कृत भाषा की तो सबसे प्राचीन भाषाओं में संस्कृत भाषा को गिना जाता है। चलिए देखते हैं हमारा आज का नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, राजस्थान सरकार ने न्यायिक सेवा में अति पिछड़ा वर्ग को कितने प्रतिशत का आरक्षण देने की मंजूरी दी है? तो हाल ही में राजस्थान सरकार ने पाँच प्रतिशत आरक्षण दिया है अति पिछड़ा वर्ग को न्यायिक सेवा में। अति पिछड़ा वर्ग में राजस्थान में आपकी बंजारा, गडरिया, गुर्जर आदि जनजातियां आती हैं। अगर बात की जाए राजस्थान की तो राजस्थान की राजधानी है जयपुर तथा मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत तथा राज्यपाल हैं आपके कलराज मिश्र। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला और अंतिम प्रश्न क्या है। अंतिम प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एक मास्क अनेक जिंदगी जागरूकता अभियान का शुभारंभ किया है? तो हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने एक मास्क अनेक जिंदगी जागरूकता अभियान शुरू किया है। इस अभियान के तहत एक मास्क bank खोला जाएगा जिसमें मास्क दान किया जा सकता है, जो कि गरीबों के काम आएगा। अगर बात की जाए मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में शिवराज सिंह चौहान तथा राज्यपाल के तौर पर आनंदीबेन पटेल अतिरिक्त प्रभार लिए हुए हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, जबकि सबसे बड़ा यहाँ का नगर है वो है आपका इंदौर। मध्य प्रदेश से 1 नवंबर 2000 को 16 जिले काटकर छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना की गई थी। 5 अगस्त 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे था आपका, किस राज्य में ग्रीन आग परियोजना शुरू की गई है? तो ये थी ग्रीन एजी परियोजना और यह शुरू की गई थी आपकी मिजोरम राज्य में। सही उत्तर देने वालों में है अभिषेक कुमार, समीक्षा श्रीवास्तव, अनुराग बादल, वैष्णवी तिवारी, दिलीप कुमार, राजा भैया, निक्की तिवारी, मानसिंह कुशवाहा, मानवेंद्र सिंह, विकास बादल, फूल कुमार, सोनाली मौर्य, मयंक मौर्य, सुशील पुरोहित तथा गोलू कुशवाहा। सभी को बहुत बहुत बधाई। 6 अगस्त 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे है आपका, हाल ही में बाराकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र सुर्खियों में रहा है, यह किस देश से संबंधित है? तो बाराकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र के बारे में हमने आपको 5 अगस्त 2020 के करंट अफेयर्स के सेशन में बताया है। तो ऊपर आप आई बटन पर क्लिक करके इसके बारे में पढ़ सकते हैं। इसके उपरांत आप अपना उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो ये था आपका 6 अगस्त 2020 का करंट अफेयर्स का सेशन। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।